अभी मैं आपको बता देता हूँ कि आप कोई भी कोड को कंप्यूटर में रन कैसे करोगे। आपको कोड को रन करने के लिए एक कोड एडिटर, एक कंपाइलर और एक टर्मिनल की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर मैं आपको टर्मिनल में इसको रन करने की कमांड बताता हूँ। इसकी फ़ाइल किस नाम से सेव है? बेसिक डॉट सी। इस फाइल को हमको रन करना है। हमको ये कमांड लिखनी है G C C basic dot C minus O basic. तो ये हमारे लिए एक बेसिक डॉट ई एक्स सी नाम से फाइल बना देगा। इसको एंटर करेंगे तो यहाँ पर देखो बेसिक डॉट ई एक्स सी नाम से फाइल बन गई, यानी ये आपका कोड सक्सेसफुली कंपाइल हो गया। अब इसको रन करना है, तो रन करने के लिए क्या लिखेंगे यहाँ पर डॉट बैकस्लैश बेसिक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हेलो आपका प्रिंट हो गया। तो आप ऐसे अपने कोई भी कोड को रन कर सकते हैं मैनुअली। आप यहाँ पर कोड रनर की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप ऐसे रन करना चाहो तो आप ऐसे भी रन कर सकते हो कोई भी कोड। मैंने अभी आपको बताया कि आपको सिर्फ एक टेक्स्ट एडिटर और एक कंपाइलर और एक टर्मिनल की ज़रूरत है c code को रन करने के लिए। आपके पास vs code है या नहीं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, vs code ज़रूरी नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप vs code के बिना इसको कैसे रन करोगे। तो यहाँ पर मैंने c code नाम से एक फ़ोल्डर बना लिया है डेस्कटॉप पर। अब इसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया है, इसको फुल स्क्रीन पे करता हूँ। अब मैं यहाँ पर एक सी की फ़ाइल बनाता हूँ। तो माउस पर राइट क्लिक करके यहाँ पर मैं सी की फ़ाइल बना लेता हूँ, न्यू, और यहाँ पर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बना लेता हूँ। इसका नाम मैं दे देता हूँ बेसिक। अब मुझे इसको किसी भी टेक्स्ट एडिटर में ओपन करना है, ये टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है, तो मैं इसको ओपन करता हूँ। तो मैंने इसको नोटपैड में ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपको अपना वही बेसिक सी का कोड लिख के सेव एज करना है। Hash include S T D I O dot H. कई लोग इस S T D I O dot H को स्टूडियो डॉट एच लिख देते हैं। ये S T D I O dot H होता है। S T D I O dot H का मतलब है, एस टी डी का मतलब है स्टैंडर्ड, आई ओ का मतलब है इनपुट आउटपुट, यानी ये स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट के लिए फाइल होती है। और उसके बाद में यहाँ पर लिखना होता है int main brackets curly bracket open, फिर यहाँ पर प्रिंटफ लिखेंगे। इसके अंदर हम कुछ भी शो करने के लिए प्रिंट कर देंगे, जैसे हेलो वर्ल्ड, रिटर्न ज़ीरो और करली ब्रैकेट क्लोज। तो ये हुआ आपका बेसिक सी का कोड। अब हमको इसको सी एक्सटेंशन के साथ में सेव करना है। तो आप इसको सेव एज कर सकते हो या फिर यहाँ पर फाइल में जा कर के इसको ऐसे सेव एज पे क्लिक कर सकते हो। और मैं यहाँ पर इसको बेसिक है और मैं इसको बेसिक डॉट सी कर देता हूँ, यानी इसको आपको सी एक्सटेंशन के साथ में सेव करना है। तो इसको सेव करता हूँ। तो ये देखो मेरी वही सी सोर्स फाइल बन चुकी है, यानी बेसिक डॉट सी नाम से एक फाइल बन चुकी है। अब इस फाइल को मुझे रन करना है। तो रन करने के लिए मेरे पास टर्मिनल और एक compiler होना चाहिए। मैंने mingw पैकेज इंस्टॉल किया है जिसमें gcc सी का compiler होता है। तो अभी हम अपना टर्मिनल ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आपको सर्च करना है cmd और इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर देखो मैंने अपना टर्मिनल ओपन कर लिया है। अब इसको क्या करना है, इसको इसी करेक्ट पाथ पर लाना है। जहाँ पर ये फाइल्स हैं उसी पाथ तक हमको इसको लाना है। तो इसको करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो और इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर सकते हो ये वाला पाथ। और यहाँ पर आपको लिखना है सी डी और जो आपने पाथ कॉपी किया था अभी उसको पेस्ट कर देना है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये c code वाले फोल्डर तक आ गया है। तो अभी हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हमको ये जो बेसिक डॉट सी नाम से फाइल है ये दिख रही कि नहीं। तो यहाँ पर लिखेंगे डी I R. तो आप लोग देख सकते हो बेसिक डॉट सी नाम से यहाँ पर फाइल दिख रही है। अब इस फाइल को मुझे कंपाइल करना है। तो कंपाइल करने के लिए मुझे लिखना पड़ेगा gcc basic dot c और इसका आउटपुट मुझे जिस फाइल में चाहिए उसके लिए लिखूँगा हाइफन ओ, मुझे बेसिक फाइल में ही चाहिए तो मैं इसको एंटर करता हूँ। तो जैसे ही मैं इसको एंटर करूँगा तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर एक और फाइल बन जाती है। ये बेसिक डॉट ई एक्स सी नाम से फाइल है। मैं आपको दिखा देता हूँ बेसिक डॉट ई एक्स सी नाम से फाइल बनती है। तो यहाँ पर फिर से डी I R करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बेसिक डॉट ई एक्स सी नाम से फाइल बन चुकी है। अब इस ई एक्स सी फाइल को हम रन कर सकते हैं। ई एक्स सी मतलब एग्जीक्यूटेबल। अब जो ये बेसिक डॉट सी फाइल थी इसको c compiler ने ट्रांसलेट करके इसको बाइट कोड में कन्वर्ट कर दिया है। अब इस फाइल को हम आसानी से रन कर सकते हैं। तो रन करने के लिए हमको यहाँ पर लिखना पड़ेगा डॉट बैकस्लैश और जो भी आपकी ई एक्स सी फाइल है तो उसको आपको लिख देना है बेसिक। बेसिक नाम से मेरी ई एक्स सी फाइल है तो उसको मैं एंटर करूँगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरा आउटपुट हेलो वर्ल्ड लिखा आ गया। आप उसी फाइल में जाकर के कोई भी मॉडिफिकेशन करोगे और उसके बाद में फिर से इसको रन करोगे basic dot C minus O basic और उसके बाद में फिर से डॉट बैक स्लैश बेसिक आप करोगे तो ये जो भी आउटपुट आप उसमें लिखोगे तो वो यहाँ पर प्रिंट होगा।
मैं इसकी Playlist में रोज़ वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, आप लोग इन वीडियोस को देख सकते हो।